सपने में पानी में डूपते देखना या सपने में खुद को किसी नदी नाले या तालाब या समुन्द्र आधी के पानी में डूपते देखना एक बहुत ही कीमती सपना माना जाता है जो जीवन में चल रही और जल्ड ही घटित होने वाली बहुत से बातों की ओर संकीत करता ह और खास तोर से निगेटिव सोच विचारों को छोड़ने की ओर भी यह सपना संकीत करता है क्योंकि जब हम किसी प्रकार के निगेटिव सोच विचारों के जाल में फस जाते हैं तो तब हमें कुछ इसी तरह के पानी में डूबने वाले सपने दिखाए देते हैं जैसे यदि आप सपने में खुद को साफ पाने की नदी या तालाब या नहरादी में डूपते हुए देखते हैं, तो यह सपना जीवन में किसी बड़ी सपलता के मिलने की ओर ही संकेव करता है, लेकिन उससे पहले आपको अपने इमोसंस पर कुछ जादा ही कंट्रोल करने की जरूरत पड़ेगी, वरना आप खुद को आलची बना सकते हैं, और चीजों को आज ही करने के बजाए कल पर टालने की गलती कर सकते हैं, जो आपकी प्रोग्रस को धीमी कर सकते हैं, और यदि आप सपने में खुद को किसी तरह के गंदे पानी के नाले या तालाबादी में दूपते हुए देखते हैं, तो यह सपना जीवन में निगेटिव सोच विचारों के कारण चल रही परेशानी की ओर ही संकेत करता है, जिससे बचने के लिए आपको अपने निगेटिव सोच विचारों को तुरंत ही बदलने की जरुरत है, तब ही आप इन सब तरह की परे जब एक ही साथ बहुत सारी एक्छाओ को पूरा करने की कोशिस करते हैं, तो तब हमें बहुत से कन्फ्यूजन और परेशानियों का सामना जीवन में करना पड़ता है, जिसके कारण हमारी एनरजी कई चीजों में बढ़ जाती है, और हम कोई भी काम धंसे नहीं कर पाते है या मन चाहे रिजल्ट्स जीवन में नहीं पाते हैं, तो तब भी हमें कुछ इसी तरह के समुन्ध रादी में डूपने के सपने दिखाई देते हैं, और यदि आप बार-बार ही खुद को पानी में डूपते हुए देखते हैं, तो यह सपना आपको अपने जीवन में बिल आपको आज ही अपने लिए किलियर गोल सेट करने की ज़रत है, तब ही आप इस तरह के सपनों को देखने से बच सकते हैं,